बॉलीवुड टाउन की फेमस अदाकारा kajol अभी हाल ही में अपने हस्बैंड अजय देवगन के साथ एक खास ट्रिप से वापस लौटी है। कि आप भी जानते हैं kajol और अजय देवगन के बारे में कि दोनों को ही काफी ज्यादा पसंद है एक दूसरे के साथ वक्त गुजारना। लेकिन जब घर पर एक आफत टूट पड़ी थी, जी हाँ, वीरू देवगन के जाने के बाद जब अजय kajol का रोना धोना लगा हुआ था, खूब रोती नजर आई थी अपने ससुर को खोने के बाद kajol, जिसके बाद इस सदमे से बाहर करने के लिए, परिवार को थोड़ा सा रिफ्रेश करने के लिए, बच्चों को खुश करने के लिए, इस गमगीन माहौल से बाहर निकलने की कोशिश में एक शॉर्ट वेकेशन ट्रिप के लिए देवगन परिवार को बाहर विदेश में एंजॉय करते हुए देखा गया, जिसके बाद सभी वापस लौटते नजर आए। जी हाँ, रोड ट्रिप को लेकर भी चर्चा में थी kajol और अजय की जोड़ी, तो साथ में उनके परिवार वालों के बीच बच्चे भी थे, न्यासा और साथ में युग। लेकिन सवाल ये है कि जब भी ये दोनों लौटते हैं तो अलग-अलग मूड में नजर आते हैं। मीडिया के सामने इन्हें हंसना खिलखिलाना बिल्कुल नहीं पसंद। फिर से बातों बातों में हो गई बहस, अजय और kajol अलग-अलग नजर आए, अलग-अलग साइड साइड हटते नजर आए। ऐसा लगा मानो दोनों के बीच जमकर लड़ाइयां हो गई हो, क्योंकि kajol और अजय देवगन गुस्से के मूड में नजर आए, एंग्री मूड में नजर आए। वेल, इसका कारण जो भी हो, लेकिन यहाँ पर तो तस्वीरें यही बात का इशारा कर रही है कि दोनों के बीच किसी बात को लेकर आपसी झड़प हो गई। जी हाँ, यूरोप में वेकेशन ट्रिप के लिए पहुंचे थे अजय देवगन kajol, तो साथ में उनके बच्चे युग देवगन और न्यासा देवगन भी पहुंचे थे, जिससे जुड़ी तस्वीरें आप देख ही रहे होंगे। हमने आपको तस्वीरें दी है, तो वहीं हमने आपको ये भी बता ही दिया है कि वापस लौटने के वक्त इनका अलग-अलग मूड नजर आया। जी हाँ, ये कपल काफी मूडी है, कहना गलत नहीं होगा। कभी इनके बीच की दोस्ती दिखती है, कभी इनके बीच मोहब्बत दिखती है, तो कभी इन दोनों को नाराज भी देखा जाता है। वैसे आपको बताना चाहेंगे एक दिलचस्प किस्सा। एक चैट शो में kajol को लेकर उनके पति अजय देवगन, बॉलीवुड के सिंघम एक्टर, ने एक बार कह दिया था कि बुढ़ी हो गई है kajol, लेकिन इस बुढ़ापे की उम्र में भी उन्हें शौक अजीबो गरीब है। फोटोज लेने के बाद फोटोज को एडिट करना, जी हाँ, अलग-अलग एंगल में सेल्फी लेना इनके शौक है। ये बात सुनकर kajol काफी गुस्सा हुई थी अजय देवगन पर और टीवी टाउन के इस शो के दौरान ही, चैट शो के दौरान ही, ऑन स्क्रीन ही ये दोनों पर्दे पर ही लड़ने लगे थे। वहां पर सेट पर, स्टेज पर kajol ने अपने हस्बैंड को जवाब दिया था कि बुढ़े हो गए तो मैं बुढ़ी नहीं, मैं अभी बुढ़ी नहीं हुई। जी हाँ, 40 प्लस भले ही kajol है, लेकिन वो अपने आप को ओल्ड ही नहीं मानती। अजय का ओल्ड ही कहना उनसे बर्दाश्त नहीं हुआ था। वैसे एक और बात बता दें, जब ये लोग दोनों वापस लौटे न्यूयॉर्क ट्रिप से तो बेटे युग तो नजर आए, लेकिन न्यासा वापसी के वक्त अपनी मां के साथ नहीं बल्कि थोड़ी दूर नजर आई थी। दरअसल ये आप जानते होंगे कि सिंगापुर में एजुकेशन कंप्लीट कर रही है न्यासा देवगन और इसी कारण से उन्हें अपने परिवार से दूर रहना पड़ता है। यही कारण है कि kajol ने इस बारे में खुलासा करते हुए बताया था कि बेटी की दूर होने की वजह से बेटी से बहस कम होती है। ये बात अलग है कि बेटी की कमी भी महसूस होती है घर पर, क्योंकि वो अपनी बेटी के साथ हर तरह के टॉपिक पर डिस्कशन किया करती थी। तो ये था रिश्ता देवगन परिवार के बीच का खास राज जाना आपने। फिलहाल लेते हैं आप सभी से यही इजाजत, लौटेंगे जल्द बीटाउन से जुड़ी नई गॉसिप के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।